भारतिय टेलेविजिन ब्रांड शिंको ने अपना नवीनतम 43-4K HDR LAD स्मार्ट टीवी 20,999 रुपे के लिए लॉंच किया है। टेलेविजिन वर्तमान में कमपनी की आधिकारिक वेबसाइट शिंको.in पर उपलब्ध है और इसे भारत में Amazon पर भी बेचा जाएगा। Smart Television Android 9 पर आधारित कस्टम इंटरफेस के माध्यम से कई आप्स का समर्थन करता है और इसकी ओडियोग शमताओं और कनेक्टिविटी विकल्पों का भी उप्योग करता है। यह साकार के बाजार में इस समय सबसे सस्ती 4K टेलविजन है क्योंकि इस कीमत पर सबसे अधिक 43 इंच के टीवी में Full HD LED डिस्प्ले अवेलेबल है। 43 इंच के Ultra HD 3840 x 2160 पिक्सल रेजलूशन और HDR अनेबल डिस्प्ले के अलावा, शिनको S43U QLS टेलिविजन एक स्मार्ट टीवी है, जो Android 9 पर आधारित कस्टम इंटरफेस पर चल रहा है। यह Official Android TV 9 Pie नहीं है, बलकि Purpose Built Interface जिसे Unival UI कहा जाता है। यह कई लोग प्रिय आप्स और स्ट्रीमिंग सर्वसिस के आधिकारिक वर्शन्स का समर्थन करता है। सपोर्टेड आप्स की सूची में Hotstar, Z5, Sony Live, Geo Cinema और और बालाजी जैसी बहुत सारे आप्स शामिल हैं, जबकि शिनको यह भी बताता है कि Netflix, Amazon Prime विडियो और YouTube टीवी पर काम करेंगे। शिनको 43 इंच टेलेविजिन में 2GB RAM और 16GB स्टोरेज है और यहे 55-Quad-Core प्रोसेसर द्वारा संचालित है। पोर्ट्स के लिए इसमें 3 HDMI पोर्ट, 2 USB पोर्ट है। HDR के लिए टेलेविजिन में HDR10 तक का समर्थन करता है। टेलेविजिन में 20W Rated Audio Output वाले स्पीकर्स है, और DBX TV Audio Technology का समर्थन करता है। शिनको TV के साथ External Speakers या Headphone का उप्योग करने के लिए Bluetooth Connectivity Option भी है। Noidas 3 शिनको भारत में बजट टेलेविजिन सेग्मेंट में मजबूत Competition की उम्मीद कर रहा है। शिनको 43 इंच का प्राइस 20,999 रूपीज उन रहकों पर जीत की उम्मीद करता है जो Full HD Options पर विचार कर रहे हैं। अधिकांश Competition, जिसमें वू, Xiaomi और Realme जैसे ब्रैंड्स शामिल है, उनके पास इस राशी का 43 इंच का सिर्फ Full HD विकल्प है। शिनको इसी कीमत के लिए 4K और HDR का वादा कर रहा है। शिनको का मूल्य निर्धारन अक्सर Headline Material रहा है। कमपनी ने पिछले साल एक Flash Sale की घोशना की थी, जहां 55 इंच का 4K LED TV सिर्फ 5555 रुपे में सीमित मात्रा में बेचा जा रहा था। कमपनी को उम्मीद है कि वह भारत में अपने मजबूत मूल्य निर्धारन और Manufacturing का लाव उठा कर देश में बायर्स को जीत पाएगी।